नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का हमारी आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं nth derivative of y equals to a raise to power m x. That means कि ए की पावर एम एक्स का nth derivative हम लोग आज की वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमें गिवन है function y equals to a raise to power m x, जिसका हमें nth derivative find out करना है। लेकिन इससे पहले हमें एक छोटी सी चीज़ जाननी होगी कि अगर हम y equals to ए की पावर x का डिफ्रेंशिएशन करें, that means कि इसका फर्स्ट डेरिवेटिव अगर हम फाइंड आउट करें तो ये हमें मिलता है a raise to power x log e के बेस पर a, ठीक है, या मैं इसे सिंपल बोलूँ लॉग ए। तो अब मैं पहला डेरिवेटिव फाइंड आउट करूँगा y equals to a raise to power m x के लिए। तो इसका फर्स्ट डेरिवेटिव होगा m dot a raise to power m x dot log a, वो भी e के बेस पर, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें समझनी है क्योंकि हमारी जो पावर है ना वो पावर एम एक्स है, तो हमें पावर का भी डिफ्रेंशिएशन करना होगा। जब हम पावर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो x का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा वन एंड m हमारा कोफिशिएंट बच जाएगा। That means कि ये m हर बार जब हम डिफ्रेंशिएट कर रहे होंगे a की पावर x को तो हमें मिलता रहेगा। अब हम बात करेंगे सेकंड डेरिवेटिव की। तो सेकंड डेरिवेटिव हमारे पास क्या होगा, ये हो जाएगा हमारे पास में a की पावर x का डिफ्रेंशिएशन होगा a की power m x dot log a dot, एक लॉग a हमारे पास स्टेप वन से है जो हमने पहले डेरिवेटिव फाइंड आउट किया था उससे। एंड जब हम a की पावर एम एक्स में पावर को डिफ्रेंशिएट कर रहे होंगे तो हमें एक और m मिलेगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास m square. क्यों? क्योंकि एक m हमारे पास पहले स्टेप से था। तो अब हम इसका तीसरा डेरिवेटिव फाइंड आउट करें, इससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं कि जब आपने दो बार डेरिवेट किया, यानी कि सेकंड इसका डिफरेंशियल कोफिशिएंट आपने फाइंड आउट किया, तो आपने देखा कि आपके पास में लॉग ए का स्क्वायर है, ठीक है। इसको मैंने लिखा अलग अलग है, लेकिन इसको हम ऐसे लिखेंगे अगले टर्म में। और m की पावर ठीक उतनी ही है आपके पास जितना आपने डेरिवेटिव का नंबर लिया है। तो अगर मैं आपसे बात करूं कि आप वाई थ्री की वैल्यू बताएं, तो वाई थ्री क्या होगा आपके पास, m की पावर थ्री, a की पावर एम एक्स log a की पावर थ्री, ठीक है। बेस हमारा ई रहेगा, उसको मैं बार बार बोलना नहीं चाह रहा हूँ। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि फोर्थ डेरिवेटिव क्या होगा, तो फोर्थ डेरिवेटिव आप बड़े आसानी से बता देंगे। ये हो जाएगा m की पावर फोर ए की power m x dot log e a की पावर फोर, ठीक है ना। तो अब हम इसका सीधे ही nth derivative लिख देते हैं। तो nth derivative क्या हो जाएगा इसका, y n equals to m की पावर एन डॉट ए की power m x log a की पावर एन। तो ये हो गया आपका nth derivative of, nth derivative of what, y equals to a raise to power m x, ठीक है। छोटा ही क्वेश्चन है, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको क्वेश्चन ठीक से समझ में आया होगा, और अगर अभी भी आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी आपकी कमेंट का जवाब दूं। दोस्तों, आपको अगर इस चैनल पर मिलने वाली वीडियो पसंद है तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो इस चैनल पर मैं आपके लिए लाता रहता हूं। तो जल्दी ही मिलता हूं आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें और अपना ख्याल रखें। नमस्कार।